हेई गाइस कैसे आप सभी मैं हूँ आमित कुमार और आप देख रहे हैं इंडिन बाया चैनल सुग जैसे कि आप जानी चुके होंगे इस वीडियो के टाइटल और थम्नेल से कि इस वीडियो में हम करने वाले हैं हिमालय प्रोकेस्टा की अन्बॉक्सिंग और रिव्यू कवाय चलिए शुरू करते हैं सो गाइज यह है प्रोड़क्ट हिमाला क्वेस्टा प्रो जो कि अमजॉन पर 16 जुलाई को लॉंच हुआ था और मोस्ट अवेटिड प्रोड़क्ट कहा जा रहा था कि अमजॉन पर यह रहेगा प्राइम डे सेल्स पे तो यह काफी अच्छा एक प्रोड़क्ट है जो कि मैंने पॉचेस किया था और मुझे यह 18 को डिलिवर हो चुका था यानि दो दिन बाद मुझे यह डिलिवर हो गया था तो आप देख सकते हैं कि इस तरह की पैकेजिंग में आता है 1 kg है कॉंटेटी है इसकी और यह चॉक्लेट फ्लेवर में नित के बारे में इस इसलेटेम में बात करेंगे 5 पांश एसे छोन्त यहां बाते कटे हैं और सबसे पार बहर है हम इसकी सेफटी के लिए हमारी बोडीग थे मंहारी इस सचेट major करते हैं तो हमारी body इससे addicted हो जाती है हम को यह consume करना ही पड़ता है चाहे कुछ भी हो हम जिम छोड़ भी दें तो भी हमको इसको consume करना ही पड़ता है यह सारे मित में यहाँ पर कवर करने हो लाँ सबसे बहला मित लेते हैं जो कि है इसकी safety के उपर, तो क्या ये product safe है, तो हाँ, बिल्कुल safe है, क्योंकि ये product बनता है cow's milk पे, अगर आप internet पे search करें, google पे थोड़ा बहुत क्योरी search करें, तो आप जान पाएंगे, या आप videos भी देख पाएंगे, वहाँ पे, कि whey protein बनता है cow's milk से, यानि cow के milk से derive किया हुआ एक consume कर सकता है, तो guys, दूसरा myth है, वो है drugs, क्या ये drugs है, या कुछ ऐसी चीज है, जिससे हमारी body addicted हो जाएगी, या कुछ ऐसा product है, जिसको हमको lifetime लेना पड़ेगा, बिना रुके आप जिम छोडने के बाद भी इसको consume करना पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों, ये एक safe product है, जैसे मैंने बताया, 100% milk से बनता है, तो ये एक dairy product है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको lifetime consume करना पड़ेगा, third myth है, यहाँ पर इसके side effect, लोग किते हैं body swell हो जाती है, या आप बोलते हैं लोग कि डिब्बे वाली body है, यानि आपकी body fully fully लगती है, तो आप डिब्बे लेते हैं, यानि protein, वे protein का कहने का मतलब होता है, वे protein लेते हैं, तो जी, बिल्कुल side effect इसके होते हैं, बहुत cases में आपको side effect दिखेंगे, पर in general इसके कोई side effect नहीं है, unless आप इसको गलत तरीके से ना consume कर रहे हो, तो यहाँ पर इसको एक सही तरीका यह है, कि आप pre-workout, यानि workout से पहले, और post-workout, यानि workout के बाद आप इसको consume करो, तो इसका benefit, consume और absorption बहुत अच्छे से होता है, और अगर आ protein intake आप ले रहे हैं, continuous है, आपका intake बहुत जादा है, जितना आपकी body को requirement है, आपके weight के proposition में, तो भी इसका side effect हो सकता है, चोथा मित है कि क्या यह substitute है हमारी regular meal के, तो regular meal बहुत compulsory है, दोस्तों, अगर आप gym जा रहे हैं, तो आपको एक healthy diet plan बनाना बहुत ज़रूरी है, आप स सिर्फ protein है इसमें, यहां पे carbs नहीं मिल रहे हैं, आपको vitamin minerals नहीं मिल रहे हैं, जो आपको normal food से मिलते हैं, तो आपको healthy fats नहीं मिल रहे हैं, और ऐसी बहुत side nutrition values हैं, जो आपको खाने से मिलती हैं, आपकी healthy diet, चपाथी, दाल, चावा, रोटी, सबजी से मिलती है, वो आप इ लेकिन protein is not only thing, जो आपको चाहिए, body build करने के लिए, आपको सारी चीज़े चाहिए हैं, so guys, अब बढ़ते हैं, हम पांचपे मित की तरफ, जो की है, हमारा substitute, whey protein का substitute होता है कि नहीं, whey protein के substitute बिलकुल है, आप whey protein की जगह, क्योंकि आपको protein consume करना है, तो आप egg ले सकते हैं, चीकल ले सकते हैं, अगर आप non-veg consume करते हैं, अगर आप vegetarian भी हैं, तो आपके पास बहुत सार उप्शने से, यहां पर आप peas खा सकते हैं, यानि मटर खा सकते हैं, green peas जो होते हैं, वो खा सकते हैं, चिक पीज, तो इसके लाब़ा आप spinach का सकते हैं, इसके नहीं हाई content होता ह iron और protein का, तो एक बहुत अच्छा source है, spinach, green leafy vegetable बहुत ज़रूरी होता है एक जिम गोहर के लिए, तो वो आप consume कर सकते हैं, बट हाँ, इसका alternative नहीं है, आप अगर advanced level पे हैं, आपने 2 या 3 साल time spent कर लिया है जिम में, और आपकी body अब उतनी grow नहीं हो पा रही है, ऐसा नहीं क grow होगी, आपके muscles भी tone होगे, पर अगर आपको advanced में जाना है, तो आपको वी प्रोटीन एक level पे आने के बाद आपको वी प्रोटीन consume करना पड़ता है, but this is not mandatory, ऐसे बहुत सारे bodybuilders हैं, जुन्होंने वी प्रोटीन आज तक छुआ भी नहीं है, consume नहीं किया, फिर उनके अच हाँ, उसका एक ही side effect होता है, कि आपकी liver पे effect पड़ता है, red meat, कहा जाता है कि red meat अच्छा नहीं होता है हमारी liver के लिए, वो गर्मी produce करता है, बहुत ज़्यादा heat produce करता है body को, तो आगे चलके हमारी old age में दिक्कत करता है वो, तो मेरी काल जे, simple or straight solution यहाँ पर यह है, कि को addiction हो जाएगा, ना इसकी कोई side effect है, so guys, अब तक हमने इस वीडियो में सारे myths burst कर दी है, और मैंने आपको facts बताया है, जो real, actual होते हैं, तो आप बात कर लेते हैं, इस product के बारे में, whey protein, questa pro, जो कि हिमालया की तरफ से है, तो यह brand, आप जानते हैं, काफी well-owned brand है, और यह particular questa pro क्यों दूसरे whey protein से अच्छा है, जो international brand है, यह अपने local Indian brands जो है, जिसे muscle blaze वगरा में, तो उनसे अच्छा क्यों है, तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़े बताने वाला हो, इसके ने whey protein blend, जो होता है, यानि तिन components होते हैं, वे protein concentrate, isolate और hydrosolate, तो इसमें तीनों पूरे box में आपके वे protein है, यानि वे protein concentrate, isolate और hydrosolate, इसके लावा यहाँ पर तीन botanical ingredients भी हैं, जिसमें आपकी अच्छी तरह से advertise किया है, कि इसमें अश्वगंदा है, हर्जोड है, और अनार का powder है, तो यह तीन ingredients होते हैं, जो आपके muscle soreness, bone और you know, fatigue वगरा, pain, इनके आपके recovery fast होती है, और हमारी muscle growth भी होती है, जैसे अश्वगंदा है, muscle strength और endurance के लिया जाता है, वहीं हर्जोड आपके joints और ligaments वगरा के लिया जाता है, अनार हमारे soreness और tiredness वगरा को overcome करने के लिया जाता है, तो यह तीन ingredients हैं यहाँ पे, जो natural ingredients लिये के हैं यहाँ तो पर 2 या 3% होगा, total ingredients में अगर आप देखेंगे, आपे ingredients जो mention है, उसमें सिर्फ 2 या 3% ही total आपको वो botanical ingredients मिलेंगे, इसके लाबा बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखें, तो whey protein यहाँ पे आपको 34 gram का serving scoop है, जिसमें आपको लगबद 22 gram whey protein मिलेगा, इसके लाबा amino acids essential amino acids जो होते हैं, वो 10.3 grams है, इसके लाबा BCAA यानि branch chain amino acid यहाँ पे 5 gram मिलेगा, glutamine and glycemic acid लगबद 3.1 gram मिलेगा, और whey peptides यानि whey protein hydroslate आपको 550 mg मिलेगा, तो काफी सही सा एक composition है, हाला कि आप देखेंगे इसके packaging तो काफी simple से packaging है, कुछ भी ऐसा interesting नहीं है, या कुछ ऐसा high take नहीं है, यह बिलकुल simple सी cap लगी हुई है, और यहाँ पर आप देखेंगे कि एक sealed pack है, तो अभी यह sealed pack है, लेकिन आप देखेंगे कि इसकी बाहर, outer तरफ कोई भी sealant नहीं है, या जिसको कहते हैं कि holographic sticker या ऐसा कुछ नहीं है, कि आप इसको पैचान सके, market में differentiate कर सके कि first copy है, या इसके अंदर mixture किया हुआ, adulterated है, तो यह आप नहीं पैचान सकते है, हालग कि आप अगर box के नीचे दिखेंगे, तो यहाँ पर edge करके एक hologram बना हुआ है, यह actually logo है, हिमालिया का, हिमालिया drug company का, तो इसके अलाबा आपको इसकी originality जानने के लिए, आप यहाँ प यह आप verify करा सकते हैं कि यह original product है कि नहीं, और बागी चीज़े आपको यहाँ पर अच्छे से समझाई हुई है, direction किस तरह से use करना है, direction of use, यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है, प्रॉपरली, आपको 34 gram का एक scoop लेना है, और आपको पानी से भी ले सकते हैं, या दूद से भ lifestyle है, तो आपको सिर्फ 200 ml दूद के साथ 20 gram whey protein लेना है इसका, और आपको one time consume करना है, अगर आप body builder है, muscle builder है, आप जिम जाते हैं, regular और अच्छी workout करते हैं, तो आपको two time consume करना है, एक pre workout, एक post workout, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, और आप चाहें तो इसको blend कर सकते हैं, अपने smoothies के साथ, आप mango, banana, shake वगरा बना सकते हैं, इसके साथ, उसको ही add कर सकते हैं, scoop, या तो चाहें आपको breakfast cereal वगरा में भी डाल के इसको consume कर सकते हैं, इसके लाब अगर आप देखें, तो यहाँ पे nutrition information, सब कुछ दी गई हुई है, प्रॉपरली, सब कुछ mention है, इसके अब लिखा है content added flavor, तो यहाँ पे आपको flavor add किया है, जो कि है chocolate, और इसके नए artificial sweetener दिया है, यहाँ पे कोई भी sugar content कम करने के लिए, यानि calories कम करने के लिए, यहाँ पे आपको artificial sweetener दिया हुआ है, जो कि है है, सुक्रुलोज, जो की एक artificial sweetener है, जैसे कि आप सब जानते होंगे तो यहाँ पे यह चीज kids के लिए recommend नहीं यानि बच्चे इसको consume नहीं कर सकते और pregnant lady को भी इसको recommend नहीं किया जाता है तो guys यह सब थी इसकी outer जो भी यहाँ पे mention था मैंने आपको सब समझा दिया बता दिया आप जब भी आप अगर first time user हैं तो आप सब कुछ read कर सकते हैं समझ सकते हैं कि वेब रोटीन क्या होता है किस तरह से use करना है इस product को तो guys यहाँ भी फटफट इसको मैंने यह cap निकाल दिया cap remove कर दिया है cap आप देख सकते हैं इस तरह से remove किया मैंने और अब इसको बस खोलना है तो यहाँ पर मैं एक cut लगाऊंगा deep cut करूंगा तो जहाँ चॉक्लेट यह स्मेल कर रहा है बिल्कुल और यहाँ पर ग्रीन का स्कूप है जो कि यह स्कूप तो यह 34 ग्राम का स्कूप है जो कि आपको मिलक या वाटर के साथ consume करना है तो यह स्मेल चॉक्लेट जो सा करता है मैं फर्स तेम consume कर रहा हूँ I am also new to this thing So that's all for now guys I hope आप कोई वीडियो पसंद आया है अगर आया है तो जरू से एक like तो बनता ही है और इसके साथ साथ अगर आपने हमारे चनल अभी तक subscribe नहीं के तो subscribe भी कर लो और कोई भी आगर आपका doubt है तो आप comment कर सकते हो नीचे हमको comment करके बताओ क्या questions है या क्या doubts है हम मैं जल्द से जल्द आपका reply करने के कोशिश करूँगा तो बस आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं आगले किसी वीडियो में तब तक के लिए धनेवाद stay healthy and stay fit bye